आज मैं मार्केट से ये कुछ वेजिटेबल लेके आया हूँ। इसके साथ मैंने पुदीना भी लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं फ्रेश पुदीना के cuttings है। तो आज हम देखेंगे कि ये क, ये cuttings जो है इससे हम लोग घर में पुदीना कैसे Grow कर सकते हैं। अब ये मेरे पास बहुत सारे cuttings है पुदीना के, तो ये हम लोगों को सब तो नहीं लेने, इसमें से अच्छे अच्छे जो cuttings है, अच्छे अच्छे मतलब जो बड़े cuttings है ये हम लोग लेंगे। और इसके अलावा इसमें सारे बहुत सारे पत्ते एक cuttings को होते हैं, तो ये नए वाले पत्ते रखेंगे, बाद की जो बाकी जो पत्ते हैं ये हम लोग कट कर देंगे और निकाल देंगे। सो, एक कटिंग में अभी आ, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा चार पत्ते हम लोगों को रखने हैं, तीन या चार पत्ते हम लोग रखेंगे। और टोटल cuttings हम लोगों को आठ या दस cuttings लगने वाले हैं, तो हम लोग आठ या दस cuttings ही लेने वाले हैं। अभी ये मैंने टोटल आठ से दस cuttings लिए हैं, तो आठ से दस कटिंग इनफ है आपको। अभी हम लोग ये पानी में रखेंगे इनको, नॉर्मली पानी में तीन से पाँच दिन के अंदर इनको रूट आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आप अगर आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे जो नोड होते हैं यहाँ पे रूट आना स्टार्ट हो जाते हैं, यहाँ से रूट्स फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये पानी के अंदर होने चाहिए, जो नोड है ये पानी के अंदर होने चाहिए। तो अभी आप देखोगे तो गर्मी का मौसम है, तो अगर गर्मी बहुत ज़्यादा है आपके एरिया में तो आपको जो ये cuttings है ये प्लास्टिक जो बैग रहता है इससे आपको कवर करने होंगे, नहीं तो आपके जो ये cuttings है इसके पत्ते मुरझा जाएंगे। तो आप याद रखें अगर गर्मी ज़्यादा है तो ये इसमें कवर कर दो। मैं अभी बैंगलोर में हूँ तो यहाँ पे गर्मी ज़्यादा नहीं है तो मैं तो नहीं कवर करूँगा, लेकिन हाँ अगर गर्मी ज़्यादा है तो आपको कंपलसरी इसको कवर करना है।
आप अभी अभी नेक्स्ट डे देख सकते हैं कि नेक्स्ट डे कितना फ्रेश लग रहा है, इनके पत्ते वगैरह बहुत फ्रेश है। देखो कितने सही लग रहा है सब कटिंग। अभी हम पाँच दिन वाला रिज़ल्ट देखेंगे। पाँच दिन के बाद आप देख सकते हैं कि इनको सब कटिंग्स को अच्छे खासे रूट्स तो आ गए हैं। ये देखो कितने सही से रूट्स आ गए हैं। तो अभी ये टाइम है, इनको हम लोग गमले में लगाएंगे, शिफ्ट करेंगे, जो सॉइल में या मिट्टी में हम लोग अभी लगाने वाले हैं ये सब कटिंग्स। तो इनको लगाने के लिए अभी जो मिट्टी हम लोगों को लगने वाली है, ये आपको नॉर्मल मिट्टी ही लेना है, जो हमारा गार्डन सॉइल है वही लेना है। इसको आपको अभी खाद मिक्स नहीं करना है, कुछ कंपोस्ट या कुछ भी मिक्स नहीं करना है। दस दिन के बाद आप इसमें कंपोस्ट वगैरह मिक्स कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको कुछ मिक्स नहीं करना है। तो हम लोगों को ये सब अभी कटिंग्स जो है आठ या दस कटिंग ये इसमें लगाने हैं। आप मतलब ये लगाते समय एक ध्यान रखें, जो रूट्स आए हैं वो मिट्टी के अंदर जाने चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग बाकी सब, सब कटिंग्स लगाने वाले हैं। ये देखो इनके रूट्स है, ये मिट्टी के अंदर जा रहे हैं, तो सही है। अभी आप देख सकते हैं कि इनको जो रूट्स तो ऑलरेडी आए हैं, तो मरने का चांसेस ज़ीरो परसेंट है यहाँ पे। ये अभी सब कटिंग्स ग्रो करेंगे प्रॉपरली।
अभी ये सब कटिंग लगाने के बाद हम लोगों को पानी देना है। पानी शुरुआत में हम लोगों को बहुत सारा पानी देना होगा, क्योंकि जो हम लोगों ने मिट्टी यूज़ की थी वो पूरी सूखी मिट्टी थी, तो हम लोगों को बहुत सारा पानी देना पड़ेगा ताकि ये मिट्टी पूरी भीग जाए। तो ये देखो मैं बहुत सारा पानी दे रहा हूँ। पानी देने के बाद हम लोगों को इसको 10 दिन के लिए अभी छाँव में रखना है। इसमें आ, मतलब धूप में डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है, तो हम लोग अभी इनको छाँव में रखेंगे। और हाँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर गर्मी ज़्यादा है तो अभी ये भी cuttings है, ये आपको प्लास्टिक बैग से कवर कर, करने पड़ेंगे। मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि मैंने यही तरीके से जो मेरे घर का पुदीना है वो मैंने यही तरीके से उगाया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कितना सही तरीके से ग्रो हुआ है। तो देखो बहुत सही से ग्रो हुआ है। तो ठीक है, अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।